Hello friends, PPT YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम कई चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहला देखिए, supreme court फैसला 30 जनवरी, यानी कि आज जो supreme court का फैसला आया है, सबसे पहले उस पर डिस्कशन करते हैं। देखिए, supreme court ने इस केस को डिसमिस कर दिया है, यानी कि जो पेटिशनर था उसने जो केस किया था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेनली जो socio economy के पाँच नंबर जो मिलते हैं उस पर जो केस था कि ये इसकी वेरिफिकेशन पहले होनी चाहिए। पाँच और छः अगस्त को जो एग्ज़ाम हुए थे ना, ग्रुप छप्पन और सत्तावन के, ग्रुप छप्पन और सत्तावन का जब एग्ज़ाम, यानी कि जो तिरसठ ग्रुप बनाए थे, सबसे पहले ग्रुप छप्पन सत्तावन के एग्ज़ाम हुए थे, cet जो क्वालिफाई हुए हैं उनमें से शॉर्ट लिस्टेड हुए जो कैंडिडेट थे उनके लिस्ट गई थी पैंसठ पे और अड़सठ पे। छप्पन के लिए लिस्ट गई थी पैंसठ पे और सत्तावन के लिए लिस्ट थी अड़सठ पे। तो केस किया था कि अगर पाँच नंबरों की वेरिफिकेशन अच्छे से हो जाए तो जो ये पैंसठ नंबर की जो लिस्ट गई है और अड़सठ पे जो लिस्ट गई है, ये लिस्ट नीचे आ सकती है और कुछ और कैंडिडेट को मौका मिल सकता है। कैसे लिस्ट नीचे आ सकती है? कई फेक स्टूडेंट थे जो इसके अंदर अपने पाँच नंबर एक्स्ट्रा लेके घुसे हुए थे और वो फेक लेके घुसे हुए थे, वो एग्ज़ाम में बैठ गए थे। हालांकि उनको एग्ज़ाम में बैठना नहीं बनता क्योंकि वो पाँच नंबर उनके फेक थे। तो इस पर केस किया था। सबसे पहले तो हरियाणा, जो पंजाब एंड हरियाणा highcourt है, उसमें केस की सुनवाई हुई थी सिंगल बेंच में। सिंगल बेंच ने क्या किया था, केस की सुनवाई जब हुई तो रोक लगा दी थी एग्ज़ाम पे कि एग्ज़ाम नहीं होंगे, एग्ज़ाम पे रोक लगा दी थी। लेकिन रातों रात क्या हुआ था, डबल बेंच में चले गए थे, डबल बेंच ने परमिशन दे दी थी कि एग्ज़ाम आप ले सकते हो। और फिर आप सभी को पता है कि पाँच और छः अगस्त को जो एग्ज़ाम होने थे, फिर वो छः और सात को हुए थे, पाँच वाला एग्ज़ाम सात को हुआ था। तो डबल बेंच ने परमिशन दे दी थी, एग्ज़ाम हो गया था। फिर जो पेटिशनर था वो क्या, वो supreme court में चला गया। वही केस ये supreme court में गया था। तो supreme court ने क्या बोला कि जो पंजाब और हरियाणा highcourt में डबल बेंच ने जो फैसला दिया था वही सेम रहेगा, यानी कि HSSC जो कर रही है वो सही कर रही है। Supreme court ने ये बोला है और ये केस डिसमिस हो चुका है, यानी कि ये केस दोबारा नहीं उठ सक उठ सकता। यानी कि जो पाँच नंबरों की वेरिफिकेशन है वो पहले नहीं होगी, वो हमेशा बाद में ही होगी। जो कट ऑफ यानी कि जो एग्ज़ाम होगा उसका जो result आएगा, जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उन्हीं की वेरिफिकेशन होगी, पहले वेरिफिकेशन नहीं होगी। एक तो चीज़ ये है। दूसरी चीज़ देखिए, इकतीस जनवरी को कोर्ट केस है। इकतीस जनवरी को कोर्ट केस कौन सा है? ये मेनली group d के रिगार्डिंग है, लेकिन सभी भर्तियों पर इसका असर पड़ने वाला है। ये भी किसके लिए है? ये भी पाँच नंबरों के लिए है कि पाँच नंबर जो socio economy के है, socio economy socio economy के जो पाँच नंबर है वो मिलने चाहिए या नहीं मिलने चाहिए, इस चीज़ पर ये केस होगा और इसी चीज़ पर सुनवाई कब होगी, इकतीस जनवरी को होगी। तो ये पाँच नंबर एक प्रकार से इसको हम बोल सकते हैं double reservation. ये केस double reservation के ऊपर है। जैसे ई डब्ल्यू एस है, इसमें जब रिजर्वेशन दे दिया तो अलग से फिर पाँच नंबर socio economy, ये इकोनॉमी यहाँ पे भी आ गया और इकोनॉमी यहाँ पे भी आ गया, यानी कि double reservation ये सही नहीं है। तो socio economy के ऊपर ये केस है। पाँच नंबर और जो 2.5 जो ग्रुप सी में आ, मिल रहे हैं 2.5 उस वो भी उसके ऊपर भी केस है और पाँच नंबर पे भी है। पहले ओनली पाँच पे था, अब ये ढाई वालों पे भी हो गया, ये भी शामिल हो गया इसमें। तो पाँच और ढाई दोनों पे ही सुनवाई कब होगी, कल होगी। हो सकता है इसमें कल कोई निर्णायक फैसला निकल आए और ज़्यादातर भर्तियों के result भी निकलने शुरू हो जाएँ। फिर देखिए आगे एक न्यूज़ है मुख्यमंत्री और ओएसडी जवाहर यादव की स्टेटमेंट के बारे में। सबसे पहले मैं बोलता हूँ कि सीएम की जो स्टेटमेंट है वो क्या है कि जो ग्रुप सी है, ग्रुप सी की भर्ती पहले होगी, ग्रुप सी की भर्ती पहले होगी। ऐसी स्टेटमेंट सीएम पहले भी दे चुके हैं। अब देखते हैं ये स्टेटमेंट कितनी सही होती है और कितनी गलत होती है। ओएसडी जवाहर यादव की स्टेटमेंट क्या है कि आचार संहिता, जो आचार संहिता है, आचार संहिता दोस्तों, आचार संहिता का, आचार संहिता का भर्तियों पर कोई असर नहीं होगा, भर्तियों पर कोई असर नहीं होगा। अब ये चीज़ भी देखते हैं कितनी सही होती है, क्योंकि उन्होंने एक एग्जांपल भी दिया है कि जींद इलेक्शन के जो उपचुनाव हुए थे जींद के, तो उसमें हमने group_d का result दिया था। तो ऐसे ही जितनी भी भर्तियां मतलब चल रही है, नई नोटिफिकेशन नहीं निकाल सकते नई भर्ती की, लेकिन जो भर्तियां ऑनगोइंग है, जो भर्तियां चल रही है, उनको हम पूरा कर सकते हैं, उनका result भी निकाल सकते हैं, ज्वाइनिंग भी दे सकते हैं। यानी कि एक प्रकार से क्या निकल के आ रही है खबर कि सरकार चाहे तो कर सकती है और सरकार ना चाहे तो अटका भी सकती है। नेक्स्ट देखिए हरियाणा पुलिस की कट ऑफ। Haryana Police की दोस्तों मैंने पहली वीडियो में बताई थी कि 55 प्लस जो है वो कांस्टेबल के लिए, कांस्टेबल के लिए 55 प्लस वाले तैयार रहें, सभी का फिजिकल अभी आएगा और फिजिकल में पास हो गए तो आपको एग्जाम में बैठने का मौका मिलेगा। तो 55 प्लस वाले तैयार रहे। इसमें क्या है देखिए, एक फैक्टर होता है हाइट का, जिनकी हाइट 170 सेंटीमीटर से कम है वो निकल जाएंगे। ये 168 थी, हो सकता है कि ये 170 कही हो इस बार, तो 170 तो हाइट का इशू होता है, हाइट कम हाइट वाले इसमें नहीं आएंगे। और दूसरा इसमें बॉयज़ एंड गर्ल्स बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए अलग अलग रिजर्वेशन होता है अलग अलग सीट होती है। तो ओनली बॉयज़ वाले क्या होंगे, जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए अलग से कट ऑफ लगेगी, गर्ल्स के लिए अलग से लगेगी। तो इसलिए ये भी कंपटीशन कम हो जाता है। तो इन दोनों फैक्टर्स के ऊपर क्या होगा, लिस्ट नीचे आएगी, यानी कि पचपन प्लस वाले आप तैयार रहें। नेक्स्ट देखिए, group d की कट ऑफ भी नीचे आएगी। group d की कट ऑफ हो सकता है टू टू थ्री मार्क्स नीचे आ जाए। अब ये कैसे आएगी कि ऑफलाइन, जो ऑफलाइन डीवी की मांग हो रही है ना, ऑफलाइन डीवी की मांग हो रही है, एक तो उसके बिहाफ पे जो फेक मार्क्स वाले हैं वो निकल जाएंगे। देखिए, अगर जो हकदार है रियल पाँच मार्क्स के, यानी कि socio economy के जो रियल हकदार है, अगर वो ईमानदारी से मार्क्स ले तो पाँच से दस प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे निकल के आएंगे जो रियल हकदार होंगे सोशियो इकोनॉमिक मार्क्स के। जबकि हो क्या रहा है, पाँच से दस रियल हकदार होने चाहिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, अस्सी से नब्बे प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि हम इनको क्लेम कर लें, कैसे भी करके क्लेम कर लें, रियल हो या फेक हो। अभी रियल तो सिर्फ इतने ही है ना, इतने क्या है, इनमें से अगर छट जाए तो कट ऑफ क्या आएगी, ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगी। एक तो ये है, और दूसरी क्या है, दूसरा फैक्टर ये है कि अगर टीजीटी की टीजीटी की भर्तियां और टेक्निकल की भर्तियां यदि पहले हो जाए और हो सके तो छप्पन सत्तावन की भी अर्ली हियरिंग अगर, अगर हो के उनकी भी भर्ती पहले हो जाए तो इतने सारे कैंडिडेट इसमें जाने के बाद तो group d की कट ऑफ क्या है, दो की जगह मैं बोल सकता हूँ कि छः से सात मार्क्स नीचे आ सकती है। अगर ऑफलाइन डीवी होती है तो दो से तीन नीचे आएगी, अगर ये सारी चीज़ें हो जाती है, टीजीटी की भर्ती हो जाती है तो छः से सात मार्क्स नीचे आ सकती है। तो दोस्तों इन सभी न्यूज़ यानी कि इन सभी खबरों के साथ मैं क्या करता हूँ, वीडियो का अंत करता हूँ। ये सारी की सारी बातें सभी जितने भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इम्पोर्टेंट थी, तो मैंने इस पे वीडियो बनाई। और दोस्तों आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद, आप चैनल को प्यार दे रहे हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर चैनल पर नहीं हो तो। ये मेरा TELEGRAM चैनल है, इसके नाम से पेपर पास ट्रिक्स, ये TELEGRAM चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लो। आगे haryana Police की जो भर्ती आएगी, नोटिफिकेशन आएगी, तो मैं यहाँ पे एमसीक्यू बैच शुरू करूँगा, फ्री एमसीक्यू बैच शुरू करूँगा, तो आप सभी को फ़ायदा होगा, पीडीएफ भी उसमें मिलेगी। वीडियो पे कमेंट कर सकते हो आप, कैसी वीडियो लगी आपको, कोई सजेशन हो तो सजेशन भी आप दे सकते हो। कोई भी आपको डाउट है तो कमेंट में पूछो, आपको रिप्लाई हंड्रेड प्रतिशत मिलेगा, सौ प्रतिशत आपको रिप्लाई मिलेगा। कोई कैंडिडेट ऐसा नहीं होगा जिसको रिप्लाई नहीं मिलता। तो दोस्तों ऐसे ही चैनल को प्यार देते रहो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.